दोस्तों जो अगर आप किसी सरकारी नौकरी की तलाश में हैं और साथ ही भारतिय सेना का हिस्सा बनना चाहते हैं तो यहां पर आपके लिए एक सुनेहरा मौका है क्योंकि सेना के 22 Headquarter Movement Control Group ने पूरे भारत के युवाओं के लिए कई पदू पर सीधी भरती निकाली है और इसके लिए विभाग की तरफ से आधिकारिक नोटिफिकेशन को भी जारी किया गया है इसलिए जो अगर आप इस सेना भरती में आवेदन करना चाहते हैं तो विडियो को आखरी तक जरूर देखें लेकिन दोस्तों सबसे पहले आप इस विडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर घंटी को दबाना ना भूलें तक कि आपको ऐसे ही सेना भरती से जुड़ी जानकारी सबसे पहले मिल सके साथ ही सेना भरती संबंधित सभी जानकारी पाने के लिए आप हमारी ओफिसियल वेबसाइट www.senabharti.in को देख सकते हैं दोस्तों जिन पोस्ट के लिए भरती होनी है उसमें मसालची, बाबब, MTS और में स्वेटर आदी जैसे पद शामिल है इस नौकरी में आवेदन के लिए उम्मीदवार को मानिता प्राप्त संस्थान से दसवी पास होना अनिवार्य है साथ ही कुछ पदू के लिए एक से दो साल का experience भी जरूरी है और इसमें पूरे भारत के युवा अपना आवेदन कर सकते हैं आवेदन के लिए नियुनतम आयू की सीमा 18 वर्ष और अधिकतम आयू की सीमा 25 वर्ष रखी गई है लेकिन आरक्षित वर्ष के उम्मीद्वारों को अधिकतम उम्र सीमा में छूट भी दी जाएगी दोस्तों यहां उम्मीद्वारों का चैन सीधि प्रैक्टिकल टेस्ट और लिखित परीक्षा के आधार पर किया जाएगा जिसमें की रीजनिंग, सामान्य ज्यान, एप्टिटोड और सामान्य अंग्रेजी के प्रशन शामिल होंगे और चैन तुम्मीद्वारों को मेट्रिक्स पे लेवल एक के तहट 18,000 से 56,900 रुपे तक का हर महीने वेतन दिया जाएगा दोस्तों आपको बता दे कि इस भर्ती को 22 हैटक्वार्टर मुव्मेंट कंट्रोल ग्रुप द्वारा डिफैंस सिविलियन पोस्ट के अंतरगत निकाला गया है जिसमें आवेदन के लिए आपको विभाग द्वारा जारी नोटिफिकेशन में दिये गए फॉर्म को ओफलाइन माध्यम से भर कर पोस्ट द्वारा ग्रुप कमांडर, HQ 22 मूव्मेंट कंट्रोल ग्रुप के पते पर भीज ना होगा और इस नौकरी में आवेदन की प्रक्रिया आज से शुरू हो चुकी है जो की 26 नवंबर तक चलेगी और अधिक जानकारी के लिए आप इस विडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे दिये गए विभाग के ओफिशल नोटिफिकेशन लिंक को भी देख सकते हैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया